आप देख रहे हैं वेतन साहब और दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सपने में आग देखने का क्यामत लगोता है लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब क कर लेते हैं सपने आना तो सभाविक हैं वहला कोन इंसे बच पाया है चाहे आप चाहिए या ना चाहिए सपने आपको अपनी आगोश में लेही लेते हैं कई बार हम ऐसे सपने देख लेते हैं जिससे डर जाते और पीच मेही नीन खराब हो जाती है यह सब्सक्राइब कि स दोस्तों इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे, आप इस जानकारी के लिए वीडियो को इंप जरूर देखे लगे। आपकी जानकारी के लिए बता दे कि सपने में आग देखने का मतलब होता है कि आपको बहुत ही जल्द यश, वैभव और सम्रिद्धी की प्राप्ती होगी। अगर सपने में आपको दिखे की चारों और आग लगी हुई है और फिर भी आपका बाल भी बाता ना हो तो समझ जाइए जल्दी आपको दोलत और शोहरत मिलने वाली है। दोस्तों आगे बात करते हैं कि सपने में घर जलते हुए देखना शूभ होता है या फिर अशुग होता है। जहां अब विवाहित जातक को मन चाहा साथे मिल जाता है तो वही विवाहित जातक को उत्तम और हग्याकरी संतान की प्राक्ति होती है यही नहीं घर में आग लगी हो तो आप इसमें जल रहे हो तो गवराइये नहीं क्योंकि यह सुफ़भविश्य की और संकेद करता है यह आपके विदेश यात्रा की और भी संखेद देता है। तो दोस्तों आई आगे आपको बताता है कि सपने में दुकान जलते हुए देखने का क्या आर्थ होता है। अगर कोई दुकान दा सपने में देखे कि उसकी दुकान जलकर स्वा हो गई है तो रच घबराये नहीं क्योंकि यह सपना आपके लिए प्रसनता की बात लेकर आएगा। सपने में दुकान जलते हुए देखने का साफ मतलब होता है कि जल्द ही आपका वेपार सफलता की नई बुलंदिया चूले वाला है। वहीं अगर दुकान जलकर भसम हो जाए अर्थात केवल अवशेश मातल रह जाए तो आने वाले समय में वेपार ठप होने के गगार पर पहुँच जाएगा। आगे बात करते हैं सपने में खुद को आग में जलसते हुए देखने का क्यारत होता है। आगी लपेटो को देख रहे हैं या फिर अगनी कान का दृष्य देख रहे हैं। अगनी को चलाना किसी वस्तु को अगनी में जलना सपने में दिखे तो दे में पित प्रकृतिक के रोख होने की समभवना बंती है। दोस्तो अगर आगे से सपने में कभी भी आग देखते हैं तो आप समझ जाएए कि उसका क्यारत होबार। दोस्तो आपको हमारे यह वीडीयो पसंद आया तो आप इसे लाइक और कमेंट जुरूर कीजेगा। और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद नहीं आया तो फिर पर हमारी गलती हमें ज़रूर बताईएगा हम जल्दी लोटेंगे एक नए और रोमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद